उत्तराखंड केंद्रीय विद्यालय में करवाएं अपने बच्चे का एडमिशन, 21 मार्च है लास्ट डेट। पढ़िए डिटेल। kv में अपने बच्चे का प्रवेश कराने के लिए अभिभावक 21 मार्च तक करें आवेदन। पढ़िए उत्तराखंड केंद्रीय विद्यालय एडमिशन प्रोसेस। देहरादून। अगर आप भी अपने बच्चों का एडमिशन केंद्रीय विद्यालय में करवाना चाहते हैं तो इस खबर को अंत तक जरूर पढ़ें। केंद्रीय विद्यालय कई अभिभावकों की पहली पसंद है। ऐसे में आपके बच्चे भी kv में पढ़ सकते हैं। उत्तराखंड केंद्रीय विद्यालय एडमिशन प्रोसेस। दरअसल केंद्रीय विद्यालय इन दिनों सत्र 2022-23 के लिए कक्षा एक की प्रवेश प्रक्रिया संचालित करा रहा है। ऐसे में जो भी अभिभावक केंद्रीय विद्यालय में अपने बच्चे का प्रवेश करवाना चाहते हैं वो 21 मार्च तक आवेदन कर सकते हैं। बच्चों का केंद्रीय विद्यालय में दाखिला करवाने के इच्छुक अभिभावक केंद्रीय विद्यालय संगठन की आधिकारिक website H T T P colon slash slash K V S online admission dot K V S dot gov dot I N पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। केंद्रीय विद्यालय एडमिशन डिटेल्स। अपने बच्चों के लिए आवेदन करने वाले अभिभावक इस बात का ध्यान रखें कि 31 मार्च को बच्चे की आयु छह वर्ष होनी चाहिए। पहली एडमिशन लिस्ट 25 मार्च को प्रकाशित की जाएगी और अगर सीटें खाली रहती हैं तो दूसरी और तीसरी लिस्ट 1 से 8 अप्रैल के बीच में घोषित की जाएगी। केंद्रीय विद्यालय एडमिशन प्रोसेस। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए बच्चे का आयु प्रमाण पत्र, जन्म प्रमाण पत्र, ल श्रेणी प्रमाण पत्र, पीडब्ल्यूडी प्रमाण पत्र और वर्दीधारी रक्षा कर्मचारियों के लिए सेवानिवृत्ति का प्रमाण पत्र इत्यादि होना जरूरी है। फोन करते समय सभी डिटेल्स ठीक से भरे क्योंकि गलती होने पर फॉर्म सीधा रिजेक्ट कर दिया जाएगा। केंद्रीय विद्यालय संगठन ने यह पहले ही साफ कर दिया कि अधूरे आवेदन पत्र खारिज कर दिए जाएंगे और अगर किसी ने भी गलत प्रमाण पत्र के आधार पर प्रवेश प्राप्त किया तो प्रधानाचार्य की ओर से उसको भी तुरंत रद्द कर दिया जाएगा और ऐसे लोगों के खिलाफ कार्यवाही की जाएगी। इस बार कोविड की वजह से केंद्रीय विद्यालय प्रवेश प्रक्रिया ऑनलाइन ही की जा रही है।